नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे रुमालया फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे ये मेडिसिन के बेसिक यूज के बारे में कि कौन से अलग अलग मेडिकल कंडीशंस को ठीक करने के लिए दवा का यूज किया जाता है, साथ ही जानेंगे उसका डोज वगैरह क्या है, प्राइस क्या रहती है, कौन सी बीमारी में ये दवा जो है वो उपयोगी है, साथ ही जानेंगे उसके साइड इफेक्ट्स क्या होते हैं, वार्निंग्स वगैरह क्या रहती है। तो डिटेल में सीखते हैं रुमालया फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो ऐसे समझे कि बहुत सारी दवाइयों के बारे में सीखना है, बीमारियों के बारे में सीखना है, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं रुमालया फोर्ट टैबलेट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है जिसको हम ANTI-INFLAMMATORY ड्रग कहते हैं और ये एक नेचुरल हर्बल मेडिसिन है कि जिसके पास एंटी ऑक्सीडेटिव प्रॉपर्टी भी है, कि उसके अंदर ऐसे अलग अलग हर्बल इंग्रेडिएंट्स प्रेजेंट है कि जो उसको ANTI-INFLAMMATORY के साथों साथ एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड करते हैं। उसके मैन्युफैक्चर की हम बात करें तो हिमालय ड्रग कंपनी जो है उसके मैन्युफैक्चर है। तो यहाँ पे आप हिमालय ड्रग कंपनी के डिटेल में आपको बता दूं कि ये एक इंडियन मल्टीनेशनल फार्मास्यूटिकल कंपनी है कि जो स्पेशली हर्बल मेडिसिन जो है वो मैन्युफैक्चर करती है, कि जिसको हिमालय वेलनेस कंपनी भी कहा जाता है, कि जो 1930 के अंदर एस्टाब्लिश हुई थी और उसका इंडिया के अंदर हम हेडक्वार्टर्स देखें तो बेंगलुरु में है, इंडिया के अंदर। अब बात करते हैं ये मेडिकेशन के की इंग्रेडिएंट्स के बारे में, कौन से इंग्रेडिएंट इसके अंदर ऐड किए गए हैं। तो रुमालया फोर्ट के अंदर जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है एक गम रेजिन है कि जिसका नाम है बोसिवेलिया सेराटा करके, कि जो 240 मिलीग्राम जितना ये एक टैबलेट के अंदर प्रेजेंट होता है। फिर कॉमिफेरा वेटी करके एक मेडिसिन है कि जिसको एक रेजिन कहा जाता है, गम रेजिन कहा जाता है, कि वो 200 मिलीग्राम जितना इसके अंदर प्रेजेंट है। और फिर अल्पिनिया गैलांगल करके प्रेजेंट है कि जिसको हम रसना भी कहते हैं, कि उसका रूट जो है वो उस, उसके अंदर प्रेजेंट है 70 मिलीग्राम जितना। ग्लिसराइजा ग्लेब्रा की जिसको हम मुलेठी या फिर ल्यूकोराइस कहते हैं, वो 70 मिलीग्राम जितना इसके अंदर प्रेजेंट है। ट्रिब्युलस टेरेस्ट्रिस की जिसको हम गोक्सुरा कहते हैं, वो 60 एमजी जितना उसमें प्रेजेंट है। और टाइनोस्पोरिया कॉर्डिफोलिया की जिसको हम गिलोय कहते हैं, तो उसके लीफ का एक्सट्रैक्ट उसके अंदर 60 मिलीग्राम जितना प्रेजेंट होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो पहला जो गम है कि जिसको हम सला की गम कहते हैं या फिर बोस्वेलिया गम कहते हैं, और दूसरा एक की इंग्रेडिएंट है वो है कॉमिफोरा विटी, एक टाइप का रेजिन है। तो सबसे पहले आप जानिए बोस्वेलिया के बारे में कि जिसको हम सला की गम कहते हैं। तो सला की गम यानी उसको लोबान भी कहा जाता है। तो ये मेडिकेशन का रोल क्या है, तो ये स्पेशली ANTI-INFLAMMATORY एक्टिविटी जो है वो प्रोवाइड करती है और ये काफ़ी प्राचीन जड़ी बूटी है। तो उसके जो रस होते हैं उसमें से जो गम निकलता है उसको ड्राई करके उसका जो एक्सट्रैक्ट होता है वो यूज़ किया जाता है उसके अंदर। तो उसके बेनिफिट्स हम देखें तो वो क्या करता है कि जॉइंट में जो स्वेलिंग हो जाती है, जॉइंट में जो सूजन हो जाती है उसको कम करता है। उसके अलावा जो जॉइंट में पेन वगैरह होता है, वहाँ पे स्टिफनेस आ जाती है, मतलब कि अकड़न जैसा आपको फील होता है, और ANTI-INFLAMMATORY प्रॉपर्टीज जो है वो ये इंग्रेडिएंट जो है वो हमें प्रोवाइड करता है। फिर उसके अलावा जो दूसरा है कि जिसको हम गूगल भी कहते हैं, इंडियन बडेलियम जिसको कहा जाता है, तो उसका हम रोल देखें कि जिसको गूगल गोंद या फिर गूगलू कहा जाता है, तो ये क्या करता है, उसके पास भी एक ANTI-INFLAMMATORY प्रॉपर्टी है, एंटीऑक्सीडेंट एक्टिविटी है कि जो बोन का जो डैमेज होता है, कि समझो कि बोन के आसपास कोई इन्फेक्शन हुआ है, सूजन वगैरह है, तो उसके कारण बोन जो है वो डैमेज होने लगते हैं, तो वो डैमेज को ये मेडिकेशन प्रिवेंट करती है। जॉइंट का जिस तरह से डैमेज होता है तो उसको प्रिवेंट करने का काम करते हैं। तो उसके बहुत सारे अलग अलग नाम है, जैसे बडेलियम ट्री भी उसको कहा जाता है, गूगल कहा जाता है, मीर ट्री कहा जाता है, या फिर मुकुल भी उसको कहा जाता है। तो ये अलग अलग उसके नाम है। और कॉमिफोरा वेटी करके उसका जो मेन जो है वो बायोलॉजिकल सोर्स बनता है कि जो यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब समझते हैं उसके दूसरे इंग्रेडिएंट्स के बारे में कि जिसका नाम है रसना, कि जिसको अल्पिनिया गैलांगल कहा जाता है। तो ये जो है बहुत ही रिच एंटीऑक्सीडेंट मेडिकेशन है, तो ये भी प्रिवेंट करता है बोन को डैमेज होने से, जॉइंट को डैमेज होने से ये प्रिवेंट करता है। फिर ग्लिसराइजा ग्लैब्रा की जिसको हम ल्यूकोराइज करते हैं, वो भी एक रिच एंटीऑक्सीडेंट तौर के तौर पे काम करता है यहाँ पे। उसके अलावा जो तीसरा इंग्रेडिएंट है ट्रिब्युलस टेरेस्ट्रिस कि जिसको हम गोक्सुरा कहते हैं या फिर गोखरू भी हम उसको कहते हैं, तो उसके पास बोन प्रोटेक्टिव इफेक्ट रहती है, तो वो भी काफ़ी मददगार साबित होता है। और टाइनोस्पोरा कॉर्डिफोलिया की जिसको हम गिलोय कहते हैं, कि जो इम्यूनिटी बूस्ट करने में आपकी जो है वो मदद करता है। तो इस तरह से ऐसे उसके अंदर इंग्रेडिएंट है कि जो बेनिफिट स्पेशली आपको देते हैं, बोन एंड जॉइंट्स रिलेटेड आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स देते हैं कि बोन की हेल्दीनेस के लिए जो ज़रूरी है, जो कोलाजन प्रोटीन होता है उसके डेवलपमेंट के लिए काफ़ी ज़रूरी है, ऐसे सभी कंपोनेंट जो है वो प्रोवाइड करता है ये हर्बल मेडिसिन। तो उसी के उसके हम यूज़ देखें तो सबसे पहले जो जॉइंट में पेन होता है तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन को जो है वो प्रिस्क्राइब की जा सकती है। स्पेशली यहाँ पे जो जॉइंट्स होते हैं, एल्बो जॉइंट है या फिर हमारे नी जॉइंट है, किसी भी टाइप का जॉइंट है हमारी बॉडी के अंदर, वहाँ पे आपको सूजन आ गई है, दर्द हो रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन प्रिस्क्राइब की जा सकती है। इसके अलावा जो ARTHRITIS के जो हम कंडीशन कहते हैं कि कहीं पे भी ARTHRITIS हुआ है कि चाहे आपके हाथ के जो जॉइंट्स हैं वहाँ पे ARTHRITIS की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है, नी जॉइंट के आसपास है, शोल्डर के पास है, या फिर जो हमारे एडी में हिल बोन होता है वहाँ पे जो प्रॉब्लम है ARTHRITIS का, तो सभी कंडीशंस को ठीक करने के लिए ये मेडिकेशन हमें मदद करती है। उसके अलावा देखें तो ARTHRITIS की चाहे ऑस्टियो ARTHRITIS है या फिर रूमेटॉइड ARTHRITIS की कंडीशन है, दोनों में ये काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित होता है।
मसल्स में पेन हो रहा है, स्टिफनेस जैसा आप फील कर रहे हैं, या फिर मसल्स में आपको दर्द वगैरह हो रहा है, उनके जॉइंट्स के आसपास दर्द हो रहा है, तो उसमें ये काफ़ी यूजफुल साबित होती है, because वहाँ के अकड़न जो है वो कम करती है, स्टिफनेस जो होती है वो कम कर देती है। फिर इस तरह से जॉइंट में स्वेलिंग आ जाती है, सूजन आ जाती है कि ये वाला आप देखो कि नॉर्मल है, उसके कंपेयर में ये वाले साइड आप देखो तो आपको इन्फ्लेमेशन देखने को मिलेगी। तो ये सूजन को कम करने के लिए भी रुमालया फोर्ट टैबलेट जो है वो काफ़ी यूजफुल साबित होती है। उसी तरह से ANKYLOSING SPONDYLITIS की जो कंडीशन हम कहते हैं कि यहाँ पे जो आप देख रहे हैं कि ये हमारा हेल्दी स्पाइन है और वो हेल्दी स्पाइन ये बीमारी के अंदर कन्वर्ट होता है बाम्बू स्पाइन के अंदर कि पहले वहाँ पे सूजन आ जाती है इस तरह से, और सूजन आगे जाके कन्वर्ट होती है कि बॉन फ्यूजन्स भी उसको कहा जाता है, और बाम्बू स्पाइन की कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो इसमें यूज़ किया जा सकता है। उसी तरह से जो हमारे सर्वाइकल जो बॉन्स होते हैं, स्पेशली जो हमारे स्पाइनल कॉर्ड के अंदर, तो वहाँ पे जब स्पॉन्डिलोसिस की जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि उसके कारण स्पेशली आपको ये जो एरिया है हमारा गर्दन के आसपास का, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा आपको दर्द रहता है कि जिसको हम मेडिकल टर्म्स में सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस की कंडीशन कहते हैं। तो उसके इलाज में भी ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब की जा सकती है कि जो स्पेशली वहाँ पे सूजन वगैरह है उसको कम करता है, दर्द वगैरह को कम करता है और बीमारी में से आपको राहत देता है। उसी के सिमिलर जो दूसरा प्रॉब्लम है कि जिसको हम लंबर स्पॉन्डिलाइसिंग की कंडीशन कहते हैं, तो ये प्रॉब्लम क्या होता है कि जो हमारे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो लंबर रीजन के जो स्पाइन है कि जिसको हम कहते हैं कि अलग अलग L one, L two, L three, L four, L five जो अलग अलग पॉन्स होते हैं वहाँ के, तो वहाँ पे क्या होता है कि सूजन जैसा देखने को मिलता है। वहाँ पे भी बाम्बू स्पाइन की कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम स्पॉन्डिलोसिस कहते हैं या फिर स्पॉन्डिलाइटिस भी हम उसको कह सकते हैं, स्पेशली लंबर रीजन के अंदर। तो उसको ठीक करने के लिए भी ये दवा को प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर जो गाउट की कंडीशन हम देखे थे या फिर गाउटी ARTHRITIS जो कहा जाता है, इस तरह से जो कंडीशन प्रोड्यूस होती है, तो उसको ठीक करने के लिए भी उसको ये मेडिकेशन दी जा सकती है। फिर Frozen शोल्डर्स कि जिसके कारण क्या होता है कि आपको काफ़ी ज़्यादा शोल्डर्स में दर्द रहता है या फिर किसी भी एक्टिविटी आप नहीं कर पाते अच्छे से, तो इसको ठीक करने के लिए भी रुमालया फोर्ट टैबलेट को प्रिस्क्राइब किया जा सकता है। फिर जो बैक पेन आपको हो रहा है कि स्पाइन में किसी भी तरह की आपको सूजन वगैरह है स्पाइनल कॉर्ड के अंदर और उसके कारण आपको बैक पेन हो रहा है या फिर नी जॉइंट में पेन हो रहा है, तो उसको ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन को प्रिस्क्राइब की जा सकती है। अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो एक टैबलेट जो है वो दिन में दो बार जो है वो पेशेंट ले सकता है, या फिर आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को प्रॉपर कंसल्टेशन करने के बाद आप उसका प्रॉपर डोज जो है वो फिक्स करवा सकते हैं। फिर उसके हम प्राइस वगैरह की बात करें तो उसकी प्राइस क्या रहती है, तो जब आप ये पूरा ब्लिस्टर परचेस करते हैं थर्टी टैबलेट्स का, तो इसकी प्राइस पड़ती है वन सिक्सटी फाइव के आसपास। फिर अब बात करते हैं उसके साइड इफेक्ट्स की, तो अब तक जो भी अलग अलग रिसर्च हुए हैं ये मेडिकेशंस के ऊपर, तो उसके अकॉर्डिंग टू कोई भी ऐसे साइड इफेक्ट्स जो है वो देखने को नहीं मिली है कि जब कोई उसको प्रॉपर डोज में यूज़ करता है, मेडिकल सुपरविजन में यूज़ करता है, तो उसकी कोई भी साइड इफेक्ट आपकी बॉडी के ऊपर नहीं रहती, बिकॉज उसके अंदर नेचुरल हर्बल इंग्रेडिएंट्स है कि जिसके कारण कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं होता। अब बात करते हैं उसके वार्निंग्स वगैरह की, या फिर अगर किसी को एलर्जी है किसी भी इंग्रेडिएंट की तो आपको स्किन रैशेज वगैरह हो सकते हैं, या फिर एलर्जिक रिएक्शंस हो सकते हैं। तो यहाँ पे आपको ध्यान ये रखना है कि इनमें से किसी भी इंग्रेडिएंट की आपको एलर्जी है या फिर ये इंग्रेडिएंट्स आपने किसी भी तरह से यूज़ किए थे और उससे कोई एलर्जिक रिएक्शन हुई थी, तो ये मेडिकेशन को आपको यूज़ नहीं करनी चाहिए। प्रेगनेंसी के अंदर हम बात करें तो आपको गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए और उसके बाद ही ये मेडिकेशन को प्रेगनेंसी में लेनी चाहिए। फिर उसके ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस की हम बात करें तो यह मेडिकेशन के कोई भी दूसरे ड्रग ड्रग इंटरेक्शंस नहीं होते, तो कम्प्लीटली सेफ है ये मेडिकेशन को यूज़ करना। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है किसी भी दवा के बारे में तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.